हलो सुडेंट्स वेलकम तो शौरे भारत सेनेकरे मिलिट्री स्कूल यूट्यूब चानल बहुत बहुत सागेत प्यारे बच्चों और आज की क्लास के अंदर हम लोग करने वाले हैं लेटर राइटिंग का एक और सेशन और हम लोग कर रहे हैं पॉर्मल लेटर राइटिंग जिसके आज की क्वेसिन के अंदर की किस तरेसे हम लोग देखेंगे कि कैसे कैसे क्स ही आते हैं और युसको का प्यारे बच्चों जब भी हमारे पास में संद्रे का कोई बी question आए तो पहली चीज होती है कि हमेशा से आपको question को डंग से पढ़ना है उसमें दिये गई बातों को mention की चीजों को उसी को mention करना है अपने letter के अंदर पहली बात आप लोग को यह याद रखनी है नहीं दे रखा हो तो आप लोग अपने accordingly उसको लिख सकते हैं डेट का स्पेसिफेकली ध्यान रखना है और आपको कल भी मैंने बताया था यानि इससे पहले भी मैंने अपको अपने मरजी से कोई भी अगर मैंशन होगा तो वह लिखना है अगर मैंशन नहीं हो अगर स्टेट का और इसका नाम दे रखा है नहीं तो आपको वही यूज करना द रोड लीडिंग टू योज तो आपको अराम से सिचुवेशन काफी हद तक जो चीजे चाहिए जो बाते चाहिए लेटर के अंदर वो दे रखी है कि आपका जो रस्था है स्कूल तक जाने का पॉट हो जाने की छोटे-छोटे और गड़े हो रखे सड़क पर और बिलकुल भीड बहार हो जाती है से जगे नहीं बसती चलने के लिए और पॉट होल्स की वज़े से कंजेशन की वज़े से कही बर क्या होता है कि ट्राफिक जैम जैसी स्थितिया बन जाती है अप्षित करेंगे गवर्मेंट के अप्षित करेंगे गवर्मेंट का ध्यान आकरषित करेंगे गवर्मेंट का ध्यान आकर्षित करना है to the issues faced by people requesting them for road construction context so क्या ध्यान रखेंगे हम लोग कि ध्यान रखना है हमें government का ध्यान आकर्षित करवाना है इस context के अंदर और लिखेंगे कि हमें एक request भेजनी है कि हमारे जो लोकालिटी है उसके अंदर road का construction कर दिया जाए बढ़ते आगे तो पहले आज usual हमेशा हम लोग क्या रखते स्टार्टिंग में हमेशा हम sender address भेजने वाले का address यह लिखना होता sender address लिखोगे यह यह लिखिए भेजने वाला जो भी भेजने वाला यह निकि आप भेजने वाले हो आप अपना अद्रस आपका कोई भी लोकालिटी आपको जो नाम याद आए जैसे कल पहले वाली क्लास में लोगों ने अंधिरी इस देखा था बोरी वली यह ना मुंबई के लिख सकते हैं अगर क्वेश्चन में दे रखाओ वेलन गोड़ है एल्स या बड़े नेता है इन लोगों के नाम पर अक्सर वहां पर कोई ने कोई कॉलरी और लोकालिटीज होती है तो से पर साइट में हम लोग इन लोग के नाम लिखकर हम लोग रिलाक्स फील कर सकते हैं तो प्यारे बच्चों याद रखोगे कि स्टार्टिंग में आप लोग क की तारीक लिखनी है जैसे आज दिन है 21 नवंबर तो आप 21 नवंबर के लिए ही डेट लिखोगे 21 नवंबर तो यहां पर यह मतले करना है मैं 21 बोल रहा हूं लेकिन डोंट राइट 21 मैंने आपको समझा रखा है कि हमें डेट के फॉर्माट में यह स्टी एंडी जो हम का मेंशन करते वे लिखना उसके बाद में आएगा रिसीवर्स एड्रस जहां पर हम बेज रहे हैं उसका अड्रस लिखना हमको लोग को पता है अगर क्वेशन में दे रखा है तो उसी का ही मेंशन हमें अपनी लेटर के अंदर भी करना है और मुंबई भी तो बिल्कुल र अधिटर, टाइम सब्स एंड्रस और मुंबई फिर क्या याद की अि फूर लाइन वापश से लाइट छोड़नी एं यहां छोड़ दियान रखना अ यहां परी लाइन लाइन चोड़ के और नीटली всю काम करना है यह बलकुल याद रखना है और सब्जEक आएगा असब यह है वह एक लाइन के लाइन जादा बड़ी लाइन में नहीं लिखना है एक लाइन के पूरी बात आपकी आजानी चाहिए आप बता रहे हो construction of road in गांधी नगर बस इतना ही आपके लिए कि आपके एरिया के अंदर आपके है locality में आपने address केम कर रखा है कि हमें हमाई locality के अंदर क्या बनानी यह सडक बनमाँ इंबात में बात खतम हो चाती एफ हम लोग लिखेंगे गीए ङयर सदियर माडम भी लगाते हैं अक्सर बचे हैं आप हम लूखेंगे सर मैडम जो भी हो यूज़वाना चाहते हैं तो यह हम लोग लिखेंगे इसके अंदर कि हम उसकी तरफ ध्यान आकरशित करवाना चाहते हैं तो यूज़वल हम लोग को ध्यान होना चाहिए कि हमारा जो भी पेज है उस पेज के अंदर हमें स्पेसिफिकली ध्यान रखना है कि स्टार्टिंग में सेंडर्स लेट हैं डेट आनी चाहिए रिसीवर्स एड्रेस आएगा सब्जेक्ट आना चाहिए साल्यूटेशन को लगे कि इस उनकी कोई वाल्यू है और उनको इंपोर्टन्स दी जा रही है तो हम लोग अपनी लैंग्वच को बहुत ही ध्यान में रखते वे इस तरह से लिखेंगे आप लोग नोट डाउन करके इंट्रोडक्शन को भी लिख सकते हैं लेकिन यह याद रखना है कि जो और तर्ड को में यह करने अब हम अब हम जो जो रोजनी जहते हैं takes on the माली इतने भी परेशाणियों होती यह उन परेशां़िओ को हम बन टू टू करते वे हैंदा हम उपने सब्सक्राइम के अंदर आपने प्रकाइब यह दिन दिया में रोड यह मारे यह हमारी यहां की प्रमुक सडक प्रमुक मार्ग यह वहां हर जगे जगे पर क्या है पॉट्ष हो रखे हैं मेंनी दूरिंग न ओर और खास कर कब होती आपको पता है भीडभाढ कब इतनी परिशानी होती सुभेसके टाइम में बच्चों को स्कूल भी जाना है है ना आपकी पेरेंट्स को भी अपने जॉब्स की ऊपर जाना होता है कई सारे वेंडर्स भी स्ट्रीट पर आ जाते हैं समान बेचने के लिए सुबह सवेरे तो कितनी भीड भाड हो जाती है और जब गड़े होते हैं तो और ट्राफिक धीरे हो जाता है लोग औ होती तकलीव देने वाली समस्याओं को यहां की जो लोग है वो जेल रहे हैं वेंडेयर गोइंग टो देर वर्क प्लेसे जब भी लोग अपने वर्क प्लेस को जाते हैं अभी मैंने समझा भी दिया आपको जिसे बच्चे स्कूल जा रहे हैं जो लेडीज हैं आप जेंस है और वेंडर निकल रखें स्ट्वीट वेंडर सड़कों पर अब पॉब्लिक स्कूल इस अलसो सिटुवेटेट ऑन दिस रोड और आप यह क्या कहना चाहरा है कि इतनी बीजी रोड की उपर उपर से एक स्कूल और रोड की उपर आपको पता ही है सुभे और दपहर में क्या हो जाता है कितनी भीड लगती है अलग लग बच्चे स्कूल के लिए आ रहे होते हैं बसे आ रहे होते हैं बच्चों के खुद की वीकल होते हैं चोड़ने आ रहे होते हैं और सड़क पर पूरा जहाम लग जाता है तो कितनी मुश्किल आती है सामने के लिए तो आप अपन वह देखनी पाते पॉट होल्स को और उनकी बाइक या जो भी टूवीलर होता है वो गिर जाते हैं वह से वह जाते हैं कई बच्चों को चोट लग जाती है इस वजे से उनको हॉस्पिटल जाना पड़ता है छोटे बच्चों के लिए सेफ नहीं रहता तो हम ऐसे बहुत सारी है किसी भी लेटर को फॉर्मैट है उसे अच्छे से याद करना इस बाकी की चीजों को हमें ज्ञां में रखना है और क्या करना है अपने हिसाब से और पर नपर बात है और वह इक्जाम रहा है बिल्कुल भी ऐसा नहीं करता है, हमें दोशी चीज़ को जान करें रखनी जबी भी हम बात करते हैं, इस वर्टे आगे, आगे एक बार कारें हम लिखेंगे और उसको बिल्डप करना है, आभी हमारे पास को क्या हो जाए है कि जबी कि हम तार रखनी है, हम लोग अपनी बात क जैसे एंडिक्टर की पास जब कोई ले 2 आएगा व होो देखिगे गा रखनी नगर में समाच्यां तो उसमेश्या क्या क्या है कई भई उसको नहीं पता गार में क्या क्या प्रोब्म भारी वो जा करते में वो जाकर देगा, अगर आप अपनी साली नेगे में स्ब्रार हु अरक वात को रहाता करें ऑपनी आख को हम एवास को अपने लाइबरेटों सामने इसामने आपना कर एड़ीक पिरलेट सी सामने पारेटोल फ्लुडपयर चोश्ट फिर ने रिके शीर्ण सामन आगयारेटेगक hayn वह अखसर यहां पर होने वाले ट्राफिक जाम्स में फस्ट जाते हैं हम यह भी लिख सकते हैं अभी जब हम देखा कि भई इरिटेट और परिशान हो रहे हैं तो ऐसे में क्या होता है कई बच्चे लेट स्कूल पाते हैं जिसे उनको फाइन लग जाता है जो लेट जो पारा है उनको अपने उफेस में देरी हो सकते हैं हम लोग जब पढ़ रहे हैं सोच सकते हैं एक मैं सब्स्क्राइबा और उनको और अच्छी से संजा सकते हैं तो इस लोकालिटी पीपल में बेरे रेप्रेजेंटेशन तो दे गवर्मेंट और जो यहां के गवासी लोग है उन्होंने बहुत गादा कही बार धर्ना प्रदर्शन किया लोग गवर्मेंट को चेताने के लिए और ऑफिसल्स को तमझाने के लिए उनके पास गए भी बहु जाना चाहरा है सुटेंट क्या बोलना चाहरा है रसेडेंट कि वही ऐसा नहीं है कि हमने हमने अपनी तरफ से कुछ कारवाई नहीं करें या हमने कोई आक्शन नहीं लिया लोग गए भी ऑफिशिल्स के पास में वो गए जो अथॉरिटी जो बताने के लिए काईबर होता ह अपना घुक्त शाथन आप या नहीं हमने टार मिर्जा नहीं होता है अब जो को नहीं होता है कि वह एक जो इस तरफ लाड़ कि शान चाहरा है कि उसमें भी तो उनके लोगों ने भी आपने लोगों ने कोषिछ चरी लेकिए अबिका एक्शन नहीं लिया लुग एक्शन फिर लोग अपनी समस्या बताने कि इस समस्या है उसको बिल डब करने के बाद में हमारे थाजीशन क्या रखा है कर दिया आगे और क्या बात आ रही है वहम जाने किया आगे हमें क्या जानना किस कॉंटेक्स पर जाने कि जाने कि वह जिए ज़िए जाने कि आपके अकबार आपके बार बार अगर नहीं रख करना चाहते हैं तो आप जगे रिपटेश को रोखने के लिए लगा सकते हैं देली का मतलब है कि रोज अकबार आपके लोग परिशान हो रहे हैं तो वह इस तरह द्दान देगी और हमारी समस्याओं के सब्सक्राइब सब्सक्राइब आपके लिए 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 लाइन वापे लाइन के छोड़ें आप लोग करें अब तॉपिक को आपको देखना है और उसके अपने इमाजिनेश्य में लगाने लेकिए फॉर्माट को मेशा ध्यान दखना है ठीक है तांकिंग यू लिखना है लिए लाइन आप इसे लिए लाइन यौर्ज सिंसेरली कर भी बताया था अपॉस्ट्राफ एस बिसको यूसेज दी लगाना है और सिंसेरली में एस हमें सा छोटा लगाए लिए बड़ा एस हमको नहीं लगाना ये लगाना और आपका नाम अब नाम था तो यहां पर हम लोग यहां पर अब लोग जा रहे हैं नीचे वह पहली बात इस प्रॉटन बात का ध्यान रखनी है पॉर्माट का ध्यान रखनी है तो मैं अब प्रन्डे से पहले एक बड़ वापस से आपको एक साथ में याद हो जाएगा हम लोग पापा और दर्मीका जो क्या लगाएंगे हम लोग लोग जो रहे हैं इस प्रॉट की समस्या है तो आप जान की कन्दक्ट इस अर्या में पाइंसव इंडिया में अजना के लिए अगर इस अगी फेजने वाले से लिखेंगे अन लेफने इट भी ने लेफएंगे अन फो बेटेदर से लिखेंगे उसको अद्रेण के ल सब्सक्राइब जो सब्जेक्ट है वो हमें वन लाइन होना चाहिए एक लाइन से जादा एक्सीज नहीं करेंगे इस बारे में जानकारी रखनी है लीव लाइन नहीं देन सालुटेशन सर माडम है ना इंट्रोटेशन देना फिर इंट्रोड़क्शन हमारा बहुत ही सद्धेवे शब्दों में होना चाहिए जिसने हम लोग लिखेंगे त्रू दी कॉलम और एस्टीम राइन वाइडली सर्कुलेटे डेली या निउस्पेपर आई वुड लाइक सब्सक्राइशन देना चाहिए त्रूटेशन में आपको वहां पर मेंचन करनी है पर आप लोग लिखेंगे क्या लिखेंगे जो में बात रखनी है वो अब आप अपनी बात को रखना शुरू कर सकते हैं तो देरोड लीडिंग तो प्लिक स्कूल इस सो कंजस्टे सब्सक्राइशन में आपको लिखेंगे जगे जगे पर सुबे के टाइम में तो बहुत इस्ति खराब हो जाती है और वहां पर एक बड़ी स्कूल भी सिटुएटेड है और ऐसे में क्या होता है So school students and parents get irritated as they are stuck here very often in traffic jams These locality people made many representations to the government but no action has been taken so far to improve the bad condition of the road That is why now through this letter we want to draw the attention of the government So this is what we want to say that children and parents get frustrated, often get caught in traffic jams So the government will take some action to improve the road condition So what I want to say is that I want to say in this newspaper that the government will open up and have a good job And that the government will open up and have a good job Leave a line thanking you, then leave a line yours sincerely Yours sincerely और हम लिखेंगे रमन जो भी नाम है उसको लिखना यह जानकरी लिखनी है ठीके ना तो यह बेसिक बार बाते आपको जानकरी होनी चाहिए तो यह था हमारत लिटर रैटिंग फॉर्मल क हम लोग आगे बढ़ेंगे और जानेंगे और तरी के जो राइटिंग के कांटिक्स्ट हैं चाहें हम लोग लिror LIKE की बात करें Informal की वह भी करेंगे अर्टिकल अनड हम हम लोग पार्रैटीन भी करने वाले हैं जल्दी मिलते हैं आप लोगों से तब तक के लिए जैहिन थांक यू सू मॉच